हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज की डेट में जिससे भी पूछो हर कोई Cryptocurrency को लेके या Bitcoin को लेके ये हो जाएगा वो हो जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा, ये सारी बातें कर रहे हैं। और Bitcoin को लेके खासकर लोग पैनिक के अंदर यहाँ पर हैं और ये बात किसी से नहीं छुपी है। तो आज हम Bitcoin का टेक्निकली तो आपको बताएंगे ही क्या होने वाला है, लेकिन October के अंदर Bitcoin कर सकता है बहुत बड़ा धमाल और Cryptocurrency मार्केट के अंदर आ सकती है वापस से जान। उसके बारे में आपको समझाएंगे और पीछे का डाटा जो क्या कहता है वो भी आपको समझाने की कोशिश यहाँ पे करेंगे। और ये जो प्रेशर बना हुआ है उसके पीछे के क्या कारण है वो भी इस video के अंदर हम आपको बताएंगे, ताकि आप जो है चीज़ों को समझ पाएँ और उसके हिसाब से अगले महीने के लिए तैयार हो पाएँ। तो बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। दोस्तों, Bitcoin के या Cryptocurrency मार्केट के ऊपर प्रेशर क्यों बना हुआ है, उसके दो तीन मेजर कारण हैं, इनको समझ लीजिए। लेकिन यहाँ पर इनसे घबराना नहीं है, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर एक महीने के अंदर आप यहाँ पे 25-50% तक Bitcoin के अंदर कमाई भी कर सकते हो। उसका जो अगर पीछे का हिस्ट्री देखते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, तो ये संभावनाएं यहाँ पे बढ़ जाती हैं। अब यहाँ पर जो आपको समझना है, सबसे पहले ये प्रेशर क्यों बना हुआ है, उसके पिछले एक दो महीने के अंदर तीन बड़े कारण निकल के आए। सबसे पहले तो FOMC की मीटिंग के अंदर जो इंटरेस्ट रेट हाइक की बात हुई उसके बारे में सबको पता है, तो उसकी वजह से मार्केट के अंदर प्रेशर बना हुआ था और अभी भी बना हुआ है, क्योंकि जो इंटरेस्ट रेट है वो काफ़ी ज़्यादा इन्होंने हाइक कर दिया। दूसरा जो सबसे बड़ा रीज़न है जिसको आपको समझना है, जो लगातार स्कैम हुए या आपको लूना को लेके जो इश्यूज निकल के आए, कैल्सियस नेटवर्क को लेके इश्यूज निकल के आए या थ्री एस को लेके जो है इश्यूज निकल के आए, तो कॉन्फिडेंस जो है लोगों का यहाँ पे लूज होता ही है। लेकिन एक और जो बड़ा रीज़न है, हर कंट्रीज़ अपने हिसाब से रेगुलेशंस यहाँ पे लेके आ रही है। इंडिया की अगर बात करते हैं, यहाँ पे 30% टैक्स लगा दिया तो माहौल थोड़ा सा ठंडा हो गया, लोगों ने ट्रेडिंग कम कर दी है यहाँ पे करनी। दूसरी कंट्रीज़ के अंदर डिफरेंट डिफरेंट, तो जो सिंक्रोनाइजेशन है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में एक रेगुलर फ्रेमवर्क को लेके, वो बात नहीं बन पा रही है। और ये भी कहीं ना कहीं एक बड़ा रीज़न है कि जो लोग हैं वो इससे थोड़ा सा निराश हैं या दूर हो रहे हैं यहाँ पर। लेकिन आप Cryptocurrency के अंदर हो तो परेशान नहीं होना है, निराश नहीं होना है, क्योंकि अगर जो फैक्ट्स की बात करें तो आपको मैं बता दूं, सितंबर हम सबको पता था पैनिक वाला होता ही है और वो अपने नक्शे कदम पे चल रहा है। अगर आप देखोगे 2017 से लेके 2022 आज की भी बात करते हैं, लगातार ललियाली <laughs> वाह लाल रंग में ये लगातार हमें देखने को मिल रहा है और ऑन एन एवरेज 7-8% की यहाँ पे गिरावट देखने को मिलती है। लेकिन यही चीज़ पिक्चर बिल्कुल चेंज हो जाती है जब October की बात आती है। अगर पिछले आप 9-10 साल में देखते हो तो 2 साल ही ऐसे हैं, एक तो 2018 का और एक जो है 2014 का, जब हमने यहाँ पे लाल रंग देखा है।
अब बहुत सारे लोग यही बोल रहे हैं कि ये तो जो है हाफिंग के बाद ये सारी चीज़ें निकल के आती हैं, एक दो साल के बाद में जब इश्यूज निकल के आते हैं तो ये भी तो रेड होना चाहिए। अब यहाँ पे आपको समझना है कि जब इतना प्रेशर होता है और लगातार प्रेशर यहाँ पे बना हुआ है Bitcoin और Cryptocurrency मार्केट के अंदर, तो एक एक्सपेक्टेशन है। अगर आप देखते हो ऑन एन एवरेज कैलकुलेशन लेते हो तो यहाँ पर 20 से 40 परसेंट का इंक्रीज देखने को मिलता है Bitcoin के अंदर खासकर। तो यहाँ पर अगर मैं ये कैलकुलेशन भी लेता हूँ तो यहाँ पर अगर Bitcoin अट्ठारह हज़ार डॉलर के आसपास रहता है तो चौबीस पच्चीस छब्बीस हज़ार डॉलर तक ये जा सकता है अगर ये कैलकुलेशन लेते हो। क्या है 2021 में देखो लगभग 40 परसेंट बढ़ा था, 2020 में देखो सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट बढ़ा था, 2019 में देखते हो तो 10 परसेंट और 2018 में 3-4 परसेंट ही यहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी। उससे पहले जो है लगभग सैंतालीस परसेंट बढ़ा था। उस 2015 की बात करें 33 परसेंट, मतलब डबल फिगर के अंदर ही हमेशा कैलकुलेशन रही है इसके इंक्रीज होने की। तो ये संभावना बहुत बढ़ जाती है। अगर जो है सितंबर ऐसा रहा है तो October एक अच्छा रह सकता है। तो यहाँ पर इस चीज़ को हमने नहीं जो है इग्नोर करना है। अगर ये भी कैलकुलेशन लेते हैं तो एक बड़ा पंप हमें यहाँ देखने को मिलना चाहिए। किसके अंदर? Bitcoin के अंदर। और जिस हिसाब से Bitcoin इस टाइम पे प्रेशर के अंदर है या ओवरऑल सिचुएशन है, तो पूरे चांसेस बन जाते हैं कि अगला महीना इसके लिए अच्छा हो सकता है। अब टेक्निकली बात करो तो यहाँ पर अगर कैलकुलेशन आप लेते हो तो एक कैलकुलेशन जो समझ में आती है साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर इसके लिए लगातार यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा है। साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर पे ये मेंटेन करता है तो आपको कोई टेंशन की बात नहीं है। हो सकता है सितंबर के अंदर अभी पाँच छः दिन बाकी हैं तो यहाँ पर एक प्रेशर देखने को मिले, साढ़े सत्रह हज़ार डॉलर को ये टेस्ट कर जाए, लेकिन साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए यहाँ पे एंट्री लेने की। और अगर आप देखते हो यहाँ पर रेजिस्टेंस की बात करते हो, फिलहाल जो है उन्नीस हज़ार दो सौ डॉलर इसके लिए एक रेजिस्टेंस है, लेकिन इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस बीस हज़ार डॉलर अगर उसके ऊपर जाता है तो ये इक्कीस हज़ार डॉलर को भी यहाँ पे टेस्ट करता दिख सकता है। ये सारी चीज़ें हैं शॉर्ट टर्म के लिए। लेकिन अगर October की कैलकुलेशन लेते हैं और जिस हिसाब से हमें लगता है कि जितना ये पिछले एक दो महीने के अंदर डिसपॉइंट किया है, लगातार यहाँ पे प्रेशर के अंदर है, अगर पिछले दो तीन महीने से देखो और लगातार अगर आप इस साल में देखते हो तो लगातार हमें प्रेशर ही देखने को मिला है। तो पूरे चांसेस हैं कि यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ ये आपको 20, 25, 30 परसेंट का रिटर्न October के अंदर दे के जा सकता है। फेस्टिव माहौल रहता है इंडिया के अंदर ओवरऑल अगर देखते हो तो विंटर शुरू हो जाते हैं और विंटर के अंदर अमूमन हमने देखा है कि Cryptocurrency मार्केट अच्छा करती है। तो Bitcoin को लेके ये चीज़ जो है एक बड़ी चीज़ थी, मुझे लगा आपके साथ में शेयर करनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कर दिया ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहाँ आपका मन करे, और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाइएगा।
अभी के लिए बता लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।